अगर वेट बढ़ा हुआ है तो वो एक रिस्ट फेक्टर है लेकिन अगर वेट नॉर्मल है या लो है तो इसका मतलब नहीं है कि आपको जेस्टेशन डाइबिटीज नहीं हो सकता वेट अगर कम है या नॉर्मल भी है लेकिन अगर फेमिली हिस्ट्रीय डाइबिटीज की या फिर आपको पहले हिस्ट्रीय की लार्ज वेट का बेबी हुआ है या पहले प्रिग्निंसी में जेस्टेशन डाइबिटीज हुआ है तो रिस्क है आपको भी जेस्टेशन डाइब झाल